जिस Godi-Media के लिए दिन रात देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi भगवान स्वरूप होते हैं, नरेंद्र Modi का जाप करते हैं, वही Godi-Media इन दिनों nitish kumar का जाप करने में लगी हुई है। या फिर यूं कहें कि Godi-Media के लिए इन दिनों नरेंद्र Modi नहीं बल्कि nitish kumar बेहद चहेते हो गए हैं। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने सदन के अंदर जिस तरीके से जनसंख्या नियंत्रण को लेकर बातें कही, जिसके बाद देश भर के जो Godi-Media है वो nitish kumar को महिला विरोधी बताने में लगी हुई है। लेकिन सवाल तो तब बड़ा हो जाता है जब भाजपा के बड़े-बड़े नेता या फिर यूं कहें कि देश के खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi महिलाओं को लेकर ओछी टिप्पणी करते हैं, तब ये Godi-Media मौन क्यों हो जाती है। हम आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि देश के प्रधानमंत्री ने किस तरीके से महिलाओं को लेकर जिन शब्दों का प्रयोग किया, शायद आप भी परिवार के साथ उन शब्दों का प्रयोग, परिवार के सामने उन शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। याद कीजिए वो दिन जब प्रधानमंत्री भरी सभा में 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड बता रहे थे। किसे बता रहे थे? कांग्रेस के दिग्गज नेता शशि थरूर की पत्नी को। याद कीजिए वो दिन जब प्रधानमंत्री खुले मन से देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पत्नी सोनिया गांधी को जर्सी गाय बता रहे थे। याद कीजिए वो दिन जब देश के प्रधानमंत्री बेटी पढ़ाओ बेटी पटाओ की बात कर रहे थे। हालांकि उस वक्त कहा गया कि स्लिप ऑफ टंग है, लेकिन बाद में उन्हें माफी क्या नहीं मांगनी चाहिए थी। बावजूद भी देश की Godi-Media को भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र Modi को महिला विरोधी बताने में डर लग रहा था। वजह यह है कि तमाम मीडिया संस्थाओं पर जो बड़े देश के बड़े नेशनल मीडिया चैनल्स हैं, जिसे Godi-Media भी कहा जाता है, वो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र Modi के इशारे पर एजेंडा सेट करती है। क्योंकि nitish kumar ने जो कुछ भी कहा है, अगर आप लड़कियों के बीच जाएंगे जो पढ़ी लिखी हैं, वो उन बातों को सही मानती है। हाँ, ये बात अलग है कि nitish kumar ने जो कहा वो बिल्कुल ही सही कहा, थोड़ा तरीका गलत था। जिसके बाद nitish kumar ने सदन में खड़ा होकर माफी मांगा और कहा कि मैंने जो कहा बिल्कुल सही कहा, लेकिन अगर मेरी बात किसी को बुरा लग गई हो तो मैं उसके लिए माफी चाहता हूं। nitish kumar ने वो बातें कही जो बात आमतौर पे लोग करने में शर्माते हैं, लेकिन वो बात बेहद जरूरी होता है। आज इस देश में जनसंख्या एक बड़ा समस्या है, देश के विकास में एक बड़ा बाधक है, लेकिन इस पर चर्चा करने को कोई तैयार नहीं है। याद कीजिए वो दिन जब दुनिया भर में कोरोना का कहर था, देश के अलग-अलग राज्यों में विपरीत परिस्थिति थी, बावजूद भी Godi-Media के सामने बिहार के तमाम जो सिस्टम थे वो फेल नजर आ रहे थे। लेकिन वही बगल के प्रदेश उत्तर प्रदेश, जहां भाजपा की सरकार है, वहां पे गंगा नदी में लाशें बहती नजर आ रही थी। Godi-Media के कैमरे उस लाश को कैप्चर नहीं कर सकती थी क्योंकि उनमें उतनी हिम्मत नहीं थी कि वो भाजपा के खिलाफ खबर चला सके, वो नरेंद्र Modi भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों से सवाल पूछ सके। लेकिन इस Godi-Media के लिए nitish kumar से सवाल पूछना बेहद आसान होता है।
याद कीजिए वो दिन जब प्राकृतिक आपदा बिहार में जब बाढ़ आता है, जो कि हर साल आता है, बिहार का एक बड़ा हिस्सा बाढ़ के कारण तहस नहस हो जाता है। Godi-Media के बड़े बड़े रिपोर्टर्स, बड़े बड़े एंकर्स फ्लाइट से पटना पहुंच जाते हैं और बिहार के अलग अलग क्षेत्रों का भ्रमण करके दिखाने लगते हैं कि बिहार सरकार किस तरीके से फेल है हर मोर्चे पर। लेकिन वही जब बात उत्तर प्रदेश की होती है, बात महाराष्ट्र की होती है, बात जब बाकी अन्य प्रदेशों की होती है, तो ये Godi-Media पूरी तरीके से मौन हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हमने आपको Godi-Media के बारे में बताया कि आखिर मौन क्यों है, nitish kumar उनके चहेते क्यों हो गए। इन दिनों narendra modi की खबर कम, nitish kumar की खबर ज्यादा चल रही है, क्योंकि nitish kumar ने वो कहा है जिसे कहने की हिम्मत अच्छे अच्छों में नहीं है। हालांकि nitish kumar ने यह भी कहा कि अगर किसी को मेरी बात बुरी लगी हो तो मैं उनसे माफी चाहता हूं। nitish kumar ने जनसंख्या नियंत्रण को लेकर जो बातें उनके मन में थी, उन्होंने ओपन माइंड से उस बात को सदन के पटल पर पूरे बिहारवासी के सामने रखा कि अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आज से ऐसा मत कीजिए। अगर आप सब कुछ तरीके से करेंगे तो न सिर्फ आपके लिए बल्कि बिहार और देश के लिए भी अच्छा होगा। संसाधन, अगर जनसंख्या बढ़ेगी तो देश के सीमित संसाधन पर बोझ बढ़ेगा। nitish kumar ने इतने गंभीर विषय को लेकर सदन में कहा। हाँ, वो अलग बात है कि nitish kumar ने जिस तरीके से कहा उस तरीके पर सवाल उठ रहे हैं, लेकिन उन्होंने जो कहा है उस बात पर जो पढ़ा लिखा वर्ग है, जो इस बात को समझता है, वो कतई सवाल खड़े करने को तैयार नहीं है। बावजूद भी Godi-Media के लिए nitish kumar और इनकी सरकार महिला विरोधी हो गई है। आपकी क्या राय है? आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप अपने चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।